Everyone, this is your chemistry mentor and I welcome you to our YouTube channel PraSham Study. आज हम एसिड Bases एंड सॉल्ट का फाइनल पार्ट करने वाले हैं और आज हमारा चैप्टर बाइंड अप हो जाएगा, ठीक है। तो आज हम क्या करने वाले हैं वो जान लेते हैं जल्दी सी। आज हम सॉल्ट्स के बारे में बेसिक जानेंगे, Acids की कुछ रिएक्शंस पढ़ेंगे कि एसिड किसके साथ किस तरीके से रिएक्ट करता है, और साथ में कुछ कॉमन सॉल्ट्स के प्रिपरेशन और उनके यूजेस भी जानेंगे। तो आज की क्लास फिर से बहुत ही इंटरेस्टिंग रहने वाली है, तो शुरू करते हैं हमारी class with introduction of salts. देखिए सॉल्ट्स क्या होते हैं। अब आप बोलोगे मैम नमक होते हैं। <laughs> नहीं, वो जो सॉल्ट हमारे घर में होता है, नमक जिसको हम बोलते हैं, सही बात है, वो भी सॉल्ट होता है, पर सिर्फ वही सॉल्ट नहीं होता है, उसके अलावा और भी सॉल्ट्स होते हैं। हाँ, वो अलग बात है कि उन्हें हम खाते नहीं हैं, पर सॉल्ट्स तो होते ही हैं, ठीक है। तो अब ये जो सॉल्ट होते हैं वो प्रिपेयर किस तरीके से होते हैं, बनते किस तरीके से हैं, जो हमारे सॉल्ट्स होते हैं वो कितने प्रकार के होते हैं, कितने टाइप के होते हैं, तो ये सारी चीज़ें अब हम जानेंगे। देखो सबसे पहले सॉल्ट बनते कैसे हैं। सॉल्ट जो है वो एसिड और बेस के रिएक्ट होने की वजह से बनते हैं। किस वजह से बनते हैं? जब एसिड और बेस आपस में रिएक्ट करते हैं तो बनता है सॉल्ट, ठीक है। अब इस रिएक्शन को हम न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन भी बोलते हैं। वाई? देखो एसिड का अपना नेचर होता है, आप सभी को पता है एसिड का अपना नेचर होता है, बेस का अपना अलग नेचर होता है, पर जब ये दोनों आपस में रिएक्ट करते हैं एसिड और बेस, तो ये दोनों ही अपना नेचर छोड़ देते हैं और एक नए नेचर को ऑब्टेन कर लेते हैं। तो इसीलिए हमने इसको न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन बोला, क्योंकि एसिड ने बेस का जो नेचर है, जो इफ़ेक्ट है वो कैंसिल आउट कर दिया और बेस ने एसिड का इफ़ेक्ट कैंसिल आउट कर दिया और दोनों एक न्यूट्रल कंपाउंड बना रहे हैं, इसीलिए इसको एक न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन बोलते हैं, ठीक है। इसको मैंने एक रिएक्शन की फॉर्म में भी लिखकर दिखाया है कि जब एसिड और बेस रिएक्ट करते हैं तो सॉल्ट बनता है और सॉल्ट के साथ वाटर भी बनता है, ठीक है। अब Acids जो हैं, अब जो सॉल्ट्स हैं वो तीन तरीके के होते हैं, ठीक है। कौन-कौन से तीन तरीके के होते हैं? एसिडिक सॉल्ट्स होते हैं, बेसिक सॉल्ट्स होते हैं और न्यूट्रल सॉल्ट होते हैं।
ठीक है, अब सबसे पहले जानते हैं एसिडिक सॉल्ट्स क्या होते हैं और बनते कैसे हैं। देखो, एसिडिक सॉल्ट का क्या मतलब है कि उस सॉल्ट के अंदर एसिड का नेचर होगा, है ना। तो एसिड का नेचर है तो मतलब यहाँ पर स्ट्रॉन्ग एसिड और वीक बेस होगा, तभी तो एसिड अपना नेचर दिखा रहा है, क्योंकि बेस तो वीक है इसलिए एसिड ने अपना नेचर दिखा दिया। तो एसिडिक सॉल्ट बनाने के लिए हमें स्ट्रॉन्ग एसिड को रिएक्ट करवाना पड़ता है वीक बेस से। ठीक है, हम किसको रिएक्ट करवाते हैं? स्ट्रॉन्ग एसिड को रिएक्ट करवाते हैं वीक बेस से, और इसी वजह से एसिडिक कैरेक्टर हमारे सॉल्ट में अपीयर होता है। यहाँ पर मैंने रिएक्शन का एग्जाम्पल लिया हुआ है। एच सी एल, जैसे कि आप जानते ही हैं, एच सी एल एक स्ट्रॉन्ग एसिड है, उसको मैंने रिएक्ट करवाया अमोनियम हाइड्रोक्साइड NH4OH से, जो कि एक वीक बेस है। अब जब इन दोनों ने रिएक्ट किया तो एच सी एल से क्या निकलेगा? H plus, और इधर से क्या निकलेगा? सी एल माइनस। ठीक है, एच सी एल से क्या निकलेगा? H plus और C L minus. N H four O H से क्या निकलेगा? एन एच फोर प्लस और ओ एच माइनस। अगर आप चाहते हैं कि आपकी रिएक्शन अच्छे से हो जाए, आप प्रोडक्ट अच्छे से बना पाएँ, तो आपको ये पता होना चाहिए कि जब ये कंपाउंड ब्रेक हो रहे हैं तो इनके आयंस क्या बन रहे हैं, तो आप इजीली बना पाएंगे। जैसे मैंने बताया एच सी एल में से आपका H plus आया है और सी एल माइनस आया है। ऐसे ही एन एच फोर ओ एच से एन एच फोर प्लस आया है और साथ में ही ओ एच माइनस आया है। ये दो चीज़ें आई हैं। तो अब इसका जो प्लस है वो किसके साथ रिएक्ट करेगा? माइनस के साथ। अब ये सी एल माइनस के साथ तो नहीं करेगा, क्योंकि अभी तो सी एल माइनस से अलग हुआ है, दोबारा सी एल माइनस के साथ जुड़ना है तो फिर अलग ही क्यों है? तो ये सी एल माइनस के साथ नहीं जुड़ेगा, ये किसके साथ जुड़ेगा? ओ एच के साथ जुड़ेगा। और H plus और ओ एच माइनस मिलकर क्या बनाएंगे? वाटर। क्या बनाएंगे? वाटर। ठीक है, अब बचे क्या? एन एच फोर प्लस और इधर से क्या बचा? सी एल माइनस। तो ये दोनों क्या करेंगे? ये दोनों आपस में जुड़ जाएंगे, आपस में बॉन्ड बनाएंगे और क्या बनाएंगे? एन एच फोर सी एल बनाएंगे। ठीक है ना, आई होप आपको क्लियर हो गया होगा मैंने जो समझाया। तो H C L strong acid, N H four O H weak base, दोनों ने रिएक्ट करके N H four C L ammonium chloride form किया है, जो कि एक एसिडिक सॉल्ट होता है। ठीक है, अब आ जाता है बेसिक सॉल्ट पे। बेसिक सॉल्ट का भी वही कॉन्सेप्ट है, बेसिक कैरेक्टर शो होना है तो बेस आपका स्ट्रॉन्ग होना चाहिए, तो वीक एसिड और स्ट्रॉन्ग बेस से हमारा बेसिक सॉल्ट बनता है। ठीक, एग्जाम्पल देखते हैं।
C H three C O O H, this is acetic acid, जिसको इथेनॉइक एसिड भी बोलते हैं। इथेनॉइक एसिड इसका केमिकल नेम है और एसिटिक एसिड इसका कॉमन नेम है, ठीक है। तो इथेनॉइक एसिड को हमने रिएक्ट करवाया एन ए ओ एच, जो कि एक स्ट्रॉन्ग बेस होता है। अब जब इनको रिएक्ट करवाएंगे तो क्या-क्या आयंस बनेंगे वो देखते हैं। आपको पता है इथेनॉइक एसिड एक एसिड है, एसिड है तो H plus ion release करेगा, H plus ion release कर दिया, और बाकी जो बचा हुआ पार्ट है C H three C O O minus बच गया, ठीक है। H plus अलग हो गया और एसीटेट अलग हो गया। इसको C H three C O O minus को एसीटेट बोलते हैं, ठीक है। अब ये जो एन ए ओ एच है, ये एन ए ओ एच किस में ब्रेक होगा, बेस है तो OH माइनस रिलीज करेगा तो Na plus और साथ में OH माइनस, ये दो चीज़ें बन गई। अब ये जो प्लस है ये इस, अ, एसीटेट के साथ H plus जो है एसीटेट के साथ दोबारा नहीं जुड़ेगा क्योंकि अभी तो इसी से अलग हुआ है, तो ये किसके साथ जुड़ेगा, दूसरे वाले नेगेटिव से, मतलब OH से। तो हमारा बन जाएगा वाटर, H plus और OH माइनस का मिलाकर वाटर बन जाएगा। बाकी बचा C H three C O O minus और Na plus, ये दोनों आपस में जुड़ेंगे और सोडियम एसीटेट बना लेंगे, ठीक है ना। अब देखो होता क्या है, आप जितने भी कंपाउंड्स देखेंगे जनरली ऐसा होता है कि आपका जो भी पॉजिटिव आयन होता है वो आगे होता है और नेगेटिव आयन पीछे होता है, पर कुछ एक्सेप्शन होते हैं, जैसे ये एसीटेट, एसीटेट जो है वो एक नेगेटिव पार्ट होता है, फिर भी वो आगे अटैच होता है। जैसे यहाँ पर ये सोडियम एसीटेट बना है C H three C O O N A, इसमें पॉजिटिव एन ए पीछे है और एसीटेट वाला पार्ट आगे है, तो ये एक एक्सेप्शन है। इसके अलावा आप बाकी जगह पर देखेंगे तो हर जगह पॉजिटिव टर्म ही आगे है। जैसे एच सी एल में H plus होता है तो वो आगे है, N H four O H में N H four positive term, term है तो फिर वो आगे है, N H four C L में भी पॉजिटिव स्पीशी आगे है, यहाँ पर एन ए ओ एच के अंदर भी पॉजिटिव स्पीशी आगे है। तो आप देखेंगे कि एसीटेट के अलावा बाकी हर जगह पर पॉजिटिव स्पीशी आगे है और नेगेटिव स्पीशी पीछे है, ठीक है। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है कि जब भी आप फॉर्मूला लिखें तो पॉजिटिव स्पीशी आगे होनी चाहिए, नेगेटिव पीछे होनी चाहिए। एक्सेप्शन का केस याद रखिएगा, एसीटेट के केस में एसीटेट वाला टर्म नेगेटिव आगे आता है और पीछे पॉजिटिव वाली स्पीशी आती है, ठीक है ना। तो ये हो गया आपका basic salt, I hope clear हो गया होगा। नेक्स्ट आता है न्यूट्रल सॉल्ट। न्यूट्रल सॉल्ट कब बनेगा, जब दोनों की जो स्ट्रेंथ है वो इक्वल होगी, भाई दोनों की स्ट्रेंथ इक्वल है तो दोनों एक दूसरे के इफेक्ट को कैंसिल आउट कर देंगे, है ना। तो न्यूट्रल सॉल्ट बनाने के लिए हमें स्ट्रॉन्ग एसिड और स्ट्रॉन्ग बेस चाहिए होता है। तो स्ट्रॉन्ग एसिड और स्ट्रॉन्ग बेस का मैंने यहाँ पे एग्जांपल लिया है। H C L strong acid react करेगा N A O H strong base के साथ और फॉर्म करेगा एन ए सी एल और एच टू ओ। इसको भी देख लेते हैं। एच सी एल जो बना है वो ब्रेक होगा एच प्लस और सी एल माइनस में, और ऐसे ही एन ए ओ एच जो है वो ब्रेक होगा एन ए प्लस और ओ एच माइनस में, ठीक है। अब ये जो एच प्लस है वो तो नेगेटिव स्पीशी के साथ कनेक्ट हो जाएगा और एच टू ओ बना लेगा, और यहाँ पर एन ए प्लस रिएक्ट करेगा सी एल के साथ और एन ए सी एल बना लेगा, ठीक है। तो ये हमारे प्रोडक्ट आएंगे एन ए सी एल और एच टू ओ। हमारे घर में जो सॉल्ट हम यूज़ करते हैं वो यही होता है एन ए सी एल, ठीक है। हमारे घर में जो सॉल्ट यूज़ होता है वो एन ए सी एल ही होता है, ठीक। इसके अलावा हम सोडियम एसीटेट कहीं पर यूज़ नहीं करते खाने के लिए, और अमोनियम क्लोराइड भी नहीं यूज़ करते, हम एन ए सी एल यूज़ करते हैं खाने के लिए, ठीक है। तो I hope आपको सारे सॉल्ट्स क्लियर हो गए होंगे कि एसिडिक सॉल्ट किस तरीके से बनता है, बेसिक सॉल्ट कैसे बनता है और न्यूट्रल सॉल्ट कैसे बनता है। यहाँ पर मैंने जो एग्जाम्पल्स लिए हैं, आप इनके अलावा और कोई एग्जाम्पल भी ले सकते हैं एसिड और बेस का और रिएक्शन कर सकते हैं। तो आपके लिए एक छोटा सा होमवर्क ये रहेगा आज कि आपको क्या करना है, आपको एक एक एसिडिक सॉल्ट, बेसिक सॉल्ट और न्यूट्रल सॉल्ट खुद से बनाना है। एसिड आप चेंज करेंगे, बेस आप चेंज करेंगे। जैसे मैंने यहाँ पर एच सी एल लिया है तो आप एच सी एल की जगह कोई और स्ट्रॉन्ग एसिड ले सकते हो, एच टू एस ओ फोर लेकर बना सकते हो। तो आज की क्लास ओवर होने के बाद आपका ये होमवर्क रहेगा कि आप एक एक एसिडिक, बेसिक और न्यूट्रल सॉल्ट को फॉर्म करेंगे खुद से एसिड और बेस को चेंज करके, ठीक है। करना कैसे है, बिल्कुल जिस तरीके से मैंने बताया। सबसे पहले एक एसिड लीजिएगा, फिर एक बेस लीजिएगा, फिर उनको उनके आयंस में ब्रेक कीजिएगा और फिर पहले वाले का पॉजिटिव दूसरे वाले के नेगेटिव से कनेक्ट कीजिएगा और दूसरे वाले का पॉजिटिव दूसरे वाले का नेगेटिव पहले वाले के पॉजिटिव से कनेक्ट कीजिएगा, ठीक है। ईजीली आपका प्रोडक्ट फॉर्म हो जाएगा, ठीक। आगे बढ़ते हैं। आगे अब देखते हैं कि एसिड किसके साथ, कौन-कौन से एलिमेंट्स के साथ रिएक्ट करता है और क्या-क्या फॉर्म करता है। तो हम एसिड की रिएक्शंस पढ़ने वाले हैं। सबसे पहले देखो, यहाँ पर मैंने स्ट्रक्चर लिखा है, जनरल स्ट्रक्चर, और फिर नीचे मैंने उसका एक एग्जाम्पल लिया है। तो आप जनरल स्ट्रक्चर ज़रूर याद रखिएगा, क्योंकि जनरल स्ट्रक्चर की हेल्प से आपको ये पता चल जाएगा कि हाँ भाई प्रोडक्ट क्या फॉर्म होना है, फिर उसी हिसाब से आप अपना प्रोडक्ट फॉर्म कर सकते हैं।
जैसे मैं आपको बता देती हूँ, देखिए यहाँ पे क्या है, एसिड है, एसिड रिएक्ट करेगा किसी भी मेटल के साथ। मेटल कोई भी हो सकता है, सोडियम हो सकता है, मैग्नीशियम हो सकता है, जिंक हो सकता है, लिथियम हो सकता है, कोई भी, कोई भी मेटल। तो एसिड जब मेटल के साथ रिएक्ट करेगा तो salt plus hydrogen gas form करेगा। ठीक है, क्या फॉर्म करेगा? Salt plus hydrogen gas. अब देखिए मैंने एग्जाम्पल किसका लिया है, यहाँ पर मेटल हमारे पास क्या है, ओ ये बेस का एग्जाम्पल है। ठीक है, इसको देख लेते हैं, बेस के साथ यहाँ पर लिखा हुआ है। ठीक है, तो बेस के साथ यहाँ पर रिएक्ट करवाया हुआ है एग्जाम्पल में NaOH आपका बेस है। ठीक, बेस जब मेटल के साथ रिएक्ट करता है तो वो भी आपका सॉल्ट और हाइड्रोजन गैस फॉर्म करता है। ठीक है, एसिड भी salt plus hydrogen gas form करता है और बेस भी salt plus hydrogen gas form करता है। तो यहाँ पे सॉल्ट का एग्जाम्पल, यहाँ पर बेस का एग्जाम्पल लिया हुआ है, तो हम बेस का एग्जाम्पल देख लेते हैं। देखो बेस है NaOH, NaOH को रिएक्ट करवाया हमने मेटल के साथ और जिंक एक मेटल होता है। ठीक है, तो यहाँ पर बना क्या है, सोडियम जिंकेट बना है, साथ में हाइड्रोजन गैस बनी है। देखो हाइड्रोजन गैस तो हमें पता है बनेगी ही बनेगी। तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले तो हाइड्रोजन को अलग कर लेंगे और हाइड्रोजन गैस फॉर्म कर देंगे, क्योंकि हमें पता है कि एसिड या बेस, ठीक है, एसिड या बेस कोई भी मेटल के साथ रिएक्ट करता है तो सॉल्ट और हाइड्रोजन बनाता है। तो सॉल्ट तो अभी हमें नहीं पता कि क्या बनेगा, पर हमें पता है हाइड्रोजन गैस तो बनेगी और हाइड्रोजन गैस हमें पता है H2 होता है। तो ये जो हाइड्रोजन है ये H2 बना लेगा। अब हमारे पास कौन कौन से एलिमेंट बचे, हमारे पास Na बचा प्लस OH माइनस बचा और Zn। Zn अगर आपको पता हो तो Zn की जो वैलेंसी होती है वो टू प्लस होती है। ठीक है, तो Na की वन प्लस होती है, ऑक्सीजन की टू माइनस होती है और जिंक की टू प्लस होती है। तो अब आपको क्या करना है, आपको पता है कोई भी कंपाउंड आप बनाते हैं तो वो कंपाउंड में जो वैलेंसी होती है वो पॉजिटिव टोटल जितनी होगी उतनी ही टोटल नेगेटिव होगी। तो जरा देखते हैं पॉजिटिव कितनी है, सोडियम की वन, जिंक की टू, टोटल कितनी हो गई थ्री, पॉजिटिव तो थ्री हो गए और ऑक्सीजन का टू होता है तो टू। अब पॉजिटिव तो कितने हो गए हैं, वन प्लस टू मतलब थ्री हो चुके हैं, पर नेगेटिव कितना है, सिर्फ टू ही है। तो हमें थ्री और टू कोई इक्वल तो होते नहीं है, तो हमें इक्वल करना पड़ेगा। तो हम क्या करें, अगर मैं यहाँ पर टू से मल्टीप्लाई कर दूँ, अगर मैं सोडियम को टू से मल्टीप्लाई कर दूँ और ऑक्सीजन को भी टू से मल्टीप्लाई कर दूँ, तो अब मेरे पास पॉजिटिव कितने हो गए, देखो टू इंटू वन, दो यहाँ पर हो गए, दो यहाँ पर हो गए, टोटल कितने हुए चार पॉजिटिव, और टू टू ज़ा फोर, कितने पॉजिटिव हो गए? फोर, और नेगेटिव कितने हो गए? फोर। तो हो गए ना इक्वल, पॉजिटिव और नेगेटिव। तो यहाँ पर टू से मल्टीप्लाई किया तो सोडियम के आगे टू, और यहाँ भी टू से मल्टीप्लाई किया तो ऑक्सीजन के आगे टू। तो देखो जब हम प्रोडक्ट बनाएंगे तो हमारे पास सोडियम के नीचे लगाना है टू, ऑक्सीजन के नीचे लगाना है टू, और जिंक के नीचे कुछ भी नहीं लगाना, ठीक है। अब देखो सोडियम के नीचे टू था, जिंक के नीचे वन था और ऑक्सीजन के नीचे टू था, और यहाँ पर आपको वही दिखाई दे रहा है, सोडियम है टू, जिंक है वन और ऑक्सीजन भी टू, है ना। तो समझ में आ गया होगा ये प्रोडक्ट किस तरीके से फॉर्म हुआ है। सोडियम जिंकेट इसका नाम है। अब आप इसमें सोडियम को ही आगे लिखेंगे और जिंक को ही पीछे लिखेंगे, ऐसा नहीं है आप ऐसे लिख देंगे कि Z N N A two O two और बोलेंगे मैम लिखे तो सारे सही है ना, दो सोडियम चाहिए मैंने तो दो सोडियम लिख दिया, दो ऑक्सीजन चाहिए मैंने दो ऑक्सीजन लिख दिया, एक जिंक चाहिए मैंने एक जिंक लिख दिया, और आपने कहा था कि पॉजिटिव आगे होने चाहिए, तो देखो मैंने तो दोनों पॉजिटिव आगे लिखे हैं और नेगेटिव पीछे लिखे हैं, ये तो बिल्कुल सही होना चाहिए, पर ऐसा नहीं है। आपको क्या करना होता है, आपको जो लाइटर एलिमेंट होता है, जो हल्का एलिमेंट होता है उसको पहले लिखना होता है, और जो हैवियर एलिमेंट होता है उसको बाद में लिखना होता है। तो सोडियम जो है वो एक लाइट एलिमेंट है, इसलिए सोडियम आगे आएगा और जिंक बाद में आएगा, ठीक है। तो ये है आपकी सोडियम हाइड्रोक्साइड की रिएक्शन मेटल के साथ, जिससे बना salt sodium zincate plus hydrogen gas. अब एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ आती है जो आती है टेस्ट। देखो हमारी गैस जो है हाइड्रोजन गैस, वो एक कलरलेस गैस है। अब कलरलेस गैस है तो हमें कैसे पता चलेगा कि ये हाइड्रोजन गैस ही है? ऑक्सीजन भी कलरलेस होती है, कार्बन डाइऑक्साइड भी कलरलेस होती है, हमें कैसे पता चला कि जो हाइड्रो जो गैस निकली वो हाइड्रोजन गैस ही निकली है? तो गैस के लिए एक अलग से टेस्ट आता है कि हमें कैसे पता चले कि ये जो गैस रिलीज़ हो रही है ये हाइड्रोजन गैस है। उस टेस्ट का नाम है पॉप साउंड टेस्ट। बहुत ही मज़ेदार नाम है पॉप साउंड टेस्ट, और ये टेस्ट भी बहुत ही मज़ेदार ही है। क्या करना होता है इसमें हमें, इसमें हमें एक कंटेनर लेना है या बीकर ले लो। एक बीकर लिया हमने, उसमें हमने डाल दिया NaOH भी डाल दिया, उसमें हमने जिंक भी डाल दिया, ठीक है, NaOH भी डाल दिया, जिंक भी डाल दिया। अब अंदर ही रिएक्शन होगी, रिएक्शन होगी तो हमारे पास सोडियम जिंकेट बनेगा और साथ में हाइड्रोजन गैस बनेगी, और गैस आपको पता है गैस तो हल्की होती है तो गैस तो निकलेगी बाहर इस तरीके से। हम क्या करेंगे, इस गैस को कलेक्ट करेंगे और गैस को कलेक्ट करके एक दूसरे कंटेनर में पास करेंगे जिसके अंदर होगा क्या, सोप सॉल्यूशन। क्या होगा, सोप सॉल्यूशन। ठीक है, अब इस सोप सॉल्यूशन के अंदर हम गैस को पास करेंगे और जब गैस सोप सॉल्यूशन से पास होगी तो क्या होगा, छोटे-छोटे बबल्स बन के ऊपर उठेंगे। ठीक है, हाइड्रोजन गैस के छोटे-छोटे बबल्स बन के ऐसे ऊपर उठेंगे और फिर हम क्या करेंगे, इन बबल्स के पास एक कैंडल लेकर आएंगे। ये हो गई आपकी जलती हुई कैंडल, और जैसे ही इस कैंडल के कांटेक्ट में हमारे ये छोटे-छोटे बबल्स आएंगे हाइड्रोजन गैस वाले, ये पॉप साउंड के साथ बर्स्ट हो जाएंगे। ठीक है, जब ये बर्स्ट होंगे, फूटेंगे, तो इनके अंदर से आवाज़, वो पॉप साउंड आएगा। ठीक है, आपने सुना, देर सुना होगा कभी ना कभी, वो बबल्स जब फूटते हैं, बर्स्ट होते हैं तो एक आवाज़ आती है, वो पॉप साउंड आता है। ठीक है, तो अगर ऐसे बबल्स बने, बबल्स बनकर ऊपर उठे और जब आप कैंडल को या किसी बर्निंग चीज़ को उन बबल्स के पास लेकर आओगे तो क्या होगा, पॉप साउंड के साथ बर्स्ट हो गए। अगर ऐसा होता है तो हम समझ जाएंगे कि जो गैस थी वो हाइड्रोजन गैस थी, और अगर ऐसा नहीं होता है that means वो गैस हाइड्रोजन गैस नहीं थी, वो कोई और ही गैस थी। ठीक है, तो आपको समझ में आ गया होगा कि पॉप साउंड टेस्ट जो है हाइड्रोजन का किस तरीके से होता है। बहुत सिंपल है, आपको क्या करना है, आपको अपनी रिएक्शन करवानी है। रिएक्शन में हमने क्या किया है, सोडियम हाइड्रोक्साइड को जिंक के साथ रिएक्ट करवाया तो दोनों को बीकर में डाल दिया। अब जब दोनों एक दूसरे के कांटेक्ट में आएंगे तो अपने आप प्रोडक्ट की फॉर्म में हाइड्रोजन गैस बनेगी। फिर जब हाइड्रोजन गैस बनेगी तो आपको क्या करना है, हाइड्रोजन गैस को पास करवाना है कलेक्ट करके सोप सॉल्यूशन से, और सोप सॉल्यूशन से जब आप हाइड्रोजन गैस को पास करवाओगे तो छोटे-छोटे बबल्स बनेंगे हाइड्रोजन गैस के। फिर उन बबल्स के पास आपको बर्निंग ऑब्जेक्ट को लेकर आना है या किसी कैंडल को ले आओ। जैसे ही बर्निंग ऑब्जेक्ट आपके बबल्स के पास आएगा तो बबल्स जो है वो बर्स्ट होंगे और एक साउंड प्रोड्यूस करेंगे, पॉप साउंड। ठीक है, तो उस पॉप साउंड से हमें पता चल जाएगा कि हाँ भाई जो गैस हम यहाँ पर देख रहे हैं वो कौन सी गैस है, हाइड्रोजन गैस है। ठीक है, तो बहुत ही इम्पॉर्टेंट है ये, एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है टेस्ट से रिलेटेड। ठीक है, अब ये एक और टेस्ट हम आगे पढ़ेंगे, पर अभी के लिए हाइड्रोजन गैस आपको क्लियर हो गई होगी कि किस तरीके से टेस्ट किया जाता है। नेक्स्ट रिएक्शन है एसिड की, मेटल कार्बोनेट या फिर मेटल हाइड्रोजन कार्बोनेट। दोनों रिएक्शन एक जैसी होती हैं, इसी वजह से दोनों को एक ही जगह पर कंसीडर किया गया है। एसिड को जब आप मेटल कार्बोनेट या मेटल हाइड्रोजन कार्बोनेट के साथ रिएक्ट करवाते हैं तो प्रोडक्ट क्या फॉर्म होता है, एक तो सॉल्ट बनता है, कार्बन डाइऑक्साइड बनती है और साथ में वाटर बनता है। ठीक है, तीन चीज़ें बनेंगी, salt, carbon dioxide and water. जैसे कि एग्जाम्पल के तौर पे यहाँ पर मैंने एच सी एल एसिड लिया है और साथ में सोडियम कार्बोनेट लिया है जो कि मेटल कार्बोनेट है। ठीक है, तो एच सी एल को मैंने मेटल कार्बोनेट सोडियम कार्बोनेट के साथ रिएक्ट करवाया तो मेरे पास सॉल्ट बना एन ए सी एल।
NaCl कैसे बना? Na plus इसका पॉजिटिव इसके नेगेटिव Cl माइनस के साथ, ठीक है, NaCl के साथ, मतलब इसका पॉजिटिव इसके नेगेटिव के साथ, ऐसे ही इसका पॉजिटिव इसके नेगेटिव के साथ नहीं जुड़ेगा, या फिर कह सकते हो जुड़ेगा, इसकी एक ऑक्सीजन के साथ जुड़ेगा, सिर्फ पूरे कार्बोनेट के साथ नहीं जुड़ेगा, सिर्फ एक ऑक्सीजन को लेगा यहाँ से, ठीक है। तो इसका H प्लस इसके ऑक्सीजन के साथ बचा कितना, CO2 बचा, और CO2 यहाँ पे अलग से निकल गया, ठीक है। तो प्रोडक्ट क्या बने, सॉल्ट, वाटर और कार्बन डाइऑक्साइड। सेम ऐसे ही सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट, जिसको सोडियम बाइकार्बोनेट भी बोलते हैं, किसी भी हाइड्रोजन कार्बोनेट को आप बाइकार्बोनेट भी बोल सकते हो। तो सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट की रिएक्शन जब हमने करवाई HCl के साथ, तो क्या बना दोबारा से, सॉल्ट, वाटर और कार्बन डाइऑक्साइड, ठीक है। और देखोगे आप दोनों रिएक्शंस ही सेम है, ये भी और ये भी, प्रोडक्ट भी सेम है, बस बैलेंसिंग में डिफरेंस है। यहाँ पर टू आ गया, यहाँ पर टू आ गया, और इस वाली रिएक्शन में कुछ नहीं है, तो बस बैलेंसिंग का डिफरेंस है। वो भी क्यों, क्योंकि यहाँ पर हाइड्रोजन आ गया, इस हाइड्रोजन की वजह से ये रिएक्शन नीचे वाले अपने आप बैलेंस हो गई, पर ऊपर वाली बैलेंस नहीं हुई, तो हमें उसे बैलेंस करना पड़ा, ठीक है ना। बस यही डिफरेंस है, बाकी ऊपर वाले प्रोडक्ट और नीचे वाले प्रोडक्ट बिल्कुल ही सेम है, ठीक। तो ये तो आपको ईजिली याद हो जाएगा, आप एक रिएक्शन मेटल कार्बोनेट की याद करोगे तो मेटल हाइड्रोजन कार्बोनेट की अपने आप याद हो जाएगी। अब नेक्स्ट जो यहाँ पर गैस हमें मिली है वो है कार्बन डाइऑक्साइड गैस। तो कार्बन डाइऑक्साइड गैस का टेस्ट आप कैसे करेंगे? कार्बन डाइऑक्साइड के टेस्ट के लिए होता है हमारा लाइम वाटर टेस्ट। क्या होता है? Lime water test. अब इस लाइम वाटर टेस्ट में क्या होता है, देखो लाइम वाटर का फॉर्मूला होता है C A O H whole twice. क्या होता है? C A O H whole twice, जिसको कैल्शियम हाइड्रोक्साइड भी बोलते हैं। तो कैल्शियम हाइड्रोक्साइड बोलो या लाइम वाटर बोलो, एक ही बात है। तो होता क्या है, आपको इस लाइम वाटर या कैल्शियम हाइड्रोक्साइड से अपनी बनी हुई जो कार्बन डाइऑक्साइड है उसको पास करवाना होता है। जब आप कार्बन डाइऑक्साइड को पास करवाते हो तो आपके पास प्रोडक्ट आता है C A C O three plus water, C A C O three plus water. अब ये जो C O, C A C O three बनता है ये वाटर में सोल्यूबल नहीं होता, इनसोल्यूबल होता है। इस वजह से इसके प्रेसिपिटेट्स बन जाते हैं वाइट कलर के, और आपका जो लाइम वाटर है उसमें मिल्की कलर आ जाता है, ठीक है। मिल्की कलर क्यों आता है? क्योंकि C A C O three water में सोल्यूबल नहीं था और उसके प्रेसिपिटेट्स बन गए, इसलिए आपका लाइम वाटर कैसा हो गया? मिल्की। तो होगा क्या, जब आप लाइम वाटर से कार्बन डाइऑक्साइड को पास करवाओगे तो लाइम वाटर मिल्की हो जाता है और उस मिल्की कलर को देखकर हमें पता चल जाता है कि हाँ भाई जो गैस हमने पास करवाई है वो कार्बन डाइऑक्साइड गैस ही थी। ठीक है, अगर मिल्की नहीं होता है तो समझ जाओ भाई कि हमारी जो गैस थी वो कार्बन डाइऑक्साइड नहीं थी, है ना। अब अगर मान लो चलो मिल्की हो गया, उसके बाद भी हमें चैन नहीं पड़ा, हम और कार्बन डाइऑक्साइड उससे पास करवाए जा रहे हैं, करवाए जा रहे हैं, करवाए जा रहे हैं, एक्सेस में हमने कार्बन डाइऑक्साइड उसमें पास करवा दी, उसके बाद क्या होगा? जब आप एक्सेस में कार्बन डाइऑक्साइड को पास करवा दोगे अपने सॉल्यूशन से, तो ये जो सी ए सी ओ थ्री के पी पी टी बने थे, वाइट कलर के जो प्रेसिपिटेट्स बने थे, वो कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर दोनों अवेलेबल है वहाँ पे, उन दोनों के साथ रिएक्ट करके कैल्शियम बाइकार्बोनेट बना लेगा। क्या बना लेगा? कैल्शियम बाइकार्बोनेट, जो कि वाटर में सोल्यूबल होता है, जो कि वाटर में सोल्यूबल होता है। तो होगा क्या, आपका जो कलर था वो वाइट प्रेसिपिटेट की वजह से जो आया था वो गायब हो जाएगा, है ना, क्योंकि वाइट प्रेसिपिटेट जो थे वो कैल्शियम कार्बोनेट की वजह से थे। अब कैल्शियम कार्बोनेट तो खुद ही रिएक्ट करके वाटर और कार्बन डाइऑक्साइड के साथ उसने कैल्शियम बाइकार्बोनेट बना लिया। जब कैल्शियम बाइकार्बोनेट बनाया तो वो तो वाटर में सोल्यूबल था, जब वो वाटर में सोल्यूबल था तो वो जो कलर बना था वाइट प्रेसिपिटेट की वजह से मिल्की, वो भी डिसअपियर हो जाएगा। ठीक है, तो ये होता है पूरा प्रोसीजर। अगर आपसे लाइम वाटर टेस्ट पूछा जाता है तो आपको सिर्फ ये बस ऊपर वाला पोर्शन ही लिखना है। ठीक है, अगर आपसे क्वेश्चन में ये पूछा जाता है कि एक्सेस में कार्बन डाइऑक्साइड को पास करवाते हैं फिर क्या होता है, तब आपको ये नीचे वाले पोर्शन पे जाना है, वरना सिर्फ टेस्ट बताना है तो सिर्फ ये ऊपर वाला पोर्शन ही आपको मेंशन करना है। तो देख लेते हैं एक बार और कि क्या बताया मैंने आपको। आपको कार्बन डाइऑक्साइड के टेस्ट के लिए लाइम वाटर टेस्ट करना होता है। लाइम वाटर टेस्ट में करना क्या होता है, आपको lime water C A O H whole twice को कार्बन डाइऑक्साइड के साथ रिएक्ट करवाना होता है, या फिर आप ये भी बोल सकते हैं कि कार्बन डाइऑक्साइड को लाइम वाटर से पास करवाना है। जैसे ही आप इसको पास करवाएंगे तो आपके पास लाइम वाटर जो है वो मिल्की हो जाएगा। मिल्की होने का रीज़न क्या होगा कि कैल्शियम कार्बोनेट के वाइट प्रेसिपिटेट बन जाएंगे, जिसकी वजह से आपका लाइम वाटर मिल्की हो जाएगा। ठीक है, ये तो हो गया लाइम वाटर टेस्ट। अब अगर आप फिर भी कॉन्टिन्यूस कार्बन डाइऑक्साइड गैस को पास करवाते जा रहे हैं तो क्या होगा, तब आपका कैल्शियम कार्बोनेट जो है वो वाटर और कार्बन डाइऑक्साइड के साथ रिएक्ट करके कैल्शियम बाइकार्बोनेट फॉर्म कर लेगा, जो कि वाटर में सोल्यूबल होता है, जिसकी वजह से आपका जो मिल्की कलर है वो डिसअपियर हो जाएगा और दोबारा से आपको एक कलरलेस सॉल्यूशन मिल जाएगा। ठीक है, तो ये हो गया आपका lime water test. Hope so कि आपको क्लियर हो गया होगा।
नेक्स्ट थर्ड रिएक्शन है एसिड की मेटल ऑक्साइड के साथ। एसिड जब मेटल ऑक्साइड के साथ रिएक्ट करता है तो क्या फॉर्म करता है? वो फॉर्म करता है सॉल्ट एंड वाटर। अब आप बोलोगे कि मैम सॉल्ट और वाटर तो जब एसिड बेस के साथ रिएक्ट करता है तब बनता है। बिल्कुल सही बोला, बहुत अच्छी शार्प मेमोरी है आपकी, आपको इतनी जल्दी याद होगा कि एसिड और बेस रिएक्ट करता है तो सॉल्ट और वाटर बनता है। तो बच्चों मैं आपको बता देती हूँ यहाँ पर भी ऐसा ही कुछ हुआ है। देखो मेटल ऑक्साइड जो होता है, आपको पता होगा कि मेटल ऑक्साइड जो होते हैं वो बेसिक इन नेचर होते हैं। मेटल ऑक्साइड जो होते हैं वो बेसिक इन नेचर होते हैं। तो एक तरीके से आप यही मान सकते हो, ये बेसिक इन नेचर और ये एसिड, तो बेस और एसिड मिलकर तो सॉल्ट और वाटर ही बनाएंगे, है ना। तो मेटल ऑक्साइड और एसिड मिलकर सॉल्ट प्लस वाटर बनाते हैं, ठीक है। और ऐसे ही जब नॉन मेटल ऑक्साइड और बेस मिलेंगे तो भी वो सॉल्ट और वाटर बनाएंगे, क्योंकि non metal oxides are acidic in nature, तो वो एसिडिक इन नेचर है और साथ में बेस रिएक्ट करेगा, ठीक है। क्या बोला मैंने, जब नॉन मेटेलिक ऑक्साइड रिएक्ट करेंगे बेस के साथ तो वो भी सेम प्रोडक्ट फॉर्म करेंगे, ठीक है। क्यों करेंगे? क्योंकि non metallic oxides are acidic in nature और बेस के साथ रिएक्ट करके एसिड बेस हो गया, तो सॉल्ट एंड वाटर, ठीक है। तो अब एग्जाम्पल देख लेते हैं कि metal oxide, acid, salt and water का एग्जाम्पल क्या होगा। NaO, Na एक मेटल है तो मेटल ऑक्साइड, मेटल को ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करते हैं तो मेटल ऑक्साइड। तो मेटल ऑक्साइड का रिएक्शन किसके साथ हमने करवाया? एसिड के साथ, HCl के साथ। तो इसका नेगेटिव, इसका पॉजिटिव, मतलब Na और Cl जुड़कर NaCl बना लेंगे, और बचा क्या, इसका H, इसका O, वो मिलकर H2O बना लेंगे। ऐसे ही नेक्स्ट है CaO, H2SO4, metal oxide और एसिड, इसका पॉजिटिव, इसका नेगेटिव SO4 और इसका पॉजिटिव Ca2+। तो Ca और SO4 दोनों मिलकर CaSO4 calcium sulphate बनाएंगे, इसका H2, इसका O, H2O बना लेंगे। Next is magnesium oxide plus hydrochloric acid. Magnesium oxide का magnesium positive, Cl negative बनाएंगे MgCl2। अब यहाँ पर MgCl2 क्यों बना? क्योंकि मैग्नीशियम की वैलेंसी होती है 2 और Cl की वैलेंसी होती है 1।
तो दोनों का क्रॉस मल्टीप्लिकेशन होगा, तो एम जी के साथ आएगा वन और सी एल के साथ आएगा टू, तो M G C L two. ये फॉर्मूले हमने नाइन्थ क्लास में बनाने सीखे थे ना, तो M G C L two यहाँ पर बन गया और साथ में वाटर। ऐसे ही C U O copper oxide plus H C L acid, C U C L two और वाटर फॉर्म करेगा। ठीक है, तो ये हमारे एग्जाम्पल्स हो गए मेटल ऑक्साइड प्लस एसिड के। ठीक है ना। नेक्स्ट, अब हम कुछ कॉमन सॉल्ट्स के बारे में पढ़ने वाले हैं कि कुछ कॉमन सॉल्ट जो हम जनरल डेली लाइफ में यूज़ करते हैं वो किस तरीके से प्रिपेयर होते हैं, किस तरीके से बनते हैं और फिर उनके यूजेस भी पढ़ेंगे। नेक्स्ट टॉपिक अब हम जो करने वाले हैं कॉमन सॉल्ट्स वाला, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इसमें से एग्जाम में क्वेश्चन आता ही आता है, बहुत ज़्यादा चांसेस होते हैं, नाइन्टी परसेंट से ज़्यादा चांसेस होते हैं कि इस टॉपिक में से क्वेश्चन आएगा। वो आपसे कुछ भी पूछ सकता है, वो आपसे किसी भी कंपाउंड का प्रिपरेशन पूछ सकता है और प्रिपरेशन जब भी आप लिखेंगे तो उसमें साथ में रिएक्शन ज़रूर लिखेंगे। प्रिपरेशन के साथ साथ आपसे यूजेस भी पूछे जा सकते हैं, या फिर एक नंबर में क्वेश्चन आ सकता है कि आपसे पूछ ले कि कंपाउंड का केमिकल नेम क्या है, कॉमन नेम क्या है या फॉर्मूला क्या है। इन तीनों में से कोई भी क्वेश्चन बन के आ सकता है। एक नंबर में क्वेश्चन आएगा कि कॉमन नेम क्या है, केमिकल नेम क्या है या फिर फॉर्मूला क्या है। ठीक है ना। तो तीनों चीज़ें आपको अच्छे से याद होनी चाहिए। तो शुरू करते हैं। हमारा सबसे पहला कॉमन सॉल्ट जो हम यूज़ करते हैं डेली लाइफ में, ब्लीचिंग पाउडर। ठीक है ना। देखते हैं ब्लीचिंग पाउडर क्या होता है। अभी पिछली क्लास में अगर आपको याद हो तो हमने पढ़ा था कि जब हम NaCl का एक्वस सॉल्यूशन, सोडियम क्लोराइड का एक्वस सॉल्यूशन जिसको ब्राइन बोलते हैं, उस ब्राइन का इलेक्ट्रोलिसिस करते हैं तो हमारे पास एक प्रोडक्ट आता है क्लोरीन, और भी प्रोडक्ट आते हैं हमारे पास। हाइड्रोजन गैस बनी थी, क्लोरीन गैस बनी थी और सोडियम हाइड्रोक्साइड बना था। अगर आपने पिछली क्लास नहीं देखी है तो आप उसे जाकर देखिए, मैंने बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया हुआ है कि क्लोरीन गैस यहाँ पर कैसे बनेगी। तो जब हम ब्राइन का इलेक्ट्रोलिसिस करते हैं तो वहाँ से क्लोरीन गैस फॉर्म होती है और वही क्लोरीन गैस यहाँ पर ब्लीचिंग पाउडर बनाने में हम यूज़ करते हैं। ठीक है, वही क्लोरीन गैस हमारी ब्लीचिंग पाउडर की मैन्युफैक्चरिंग में यूज़ होता है। अब होता क्या है, क्लोरीन गैस को हम अपने स्लेग लाइम के साथ रिएक्ट करवाते हैं। स्लेग लाइम क्या होता है, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड। कैल्शियम हाइड्रोक्साइड को स्लेग लाइम भी बोलते हैं, है ना। तो स्लेग लाइम के साथ हम क्लोरीन गैस को रिएक्ट करवाते हैं और हमारे पास ब्लीचिंग पाउडर आ जाता है। ब्लीचिंग पाउडर एक कॉमन नेम है, ये कोई केमिकल नेम नहीं है और इसका फॉर्मूला होता है C A O C L two. C A O C L two bleaching powder इसका कॉमन नेम है और इसका केमिकल नेम होता है कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड। क्या होता है? कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड, ठीक है ना। तो जब हम ब्लीचिंग पाउडर को स्लेक लाइम के साथ रिएक्ट करवाते हैं तो हमारे पास कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड या फिर ब्लीचिंग पाउडर आ जाता है, ठीक है। यहाँ पर मैंने आपके सामने रिएक्शन मेंशन की हुई है। कैल्शियम हाइड्रोक्साइड को हमने रिएक्ट करवाया क्लोरीन गैस के साथ, जिससे हमें कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड मिला, जिसको ब्लीचिंग पाउडर भी बोलते हैं, और साथ में बना वाटर, ठीक है। तो ये हमारी रिएक्शन है। तो हमने फॉर्मेशन भी देख ली कि किस तरीके से प्रिपरेशन होती है, रिएक्शन भी देख ली। अब आ जाते हैं यूजेस कि ब्लीचिंग पाउडर हमारा इंडस्ट्री में और कहाँ-कहाँ यूज़ होता है। देखिए ब्लीचिंग पाउडर जो है वो कॉटन और लाइनन की जो टेक्सटाइल इंडस्ट्रीज़ होती है, मतलब कपड़े बनाने की जो इंडस्ट्रीज़ होती है, वहाँ पर यूज़ किया जाता है ब्लीचिंग के लिए। आपने सुना होगा कपड़ों की ब्लीचिंग होती है, है ना, तो वहाँ पर यूज़ किया जाता है। पेपर फैक्ट्रीज़ में भी यूज़ किया जाता है और कपड़ों को धोने में, वॉशिंग क्लोथ्स में भी यूज़ किया जाता है। उसके अलावा ब्लीचिंग पाउडर को एज अ ऑक्सीडाइजिंग एजेंट के तौर पर भी यूज़ किया जाता है, क्योंकि इसके पास ऑक्सीजन होती है तो ये अपना ऑक्सीजन किसी को डोनेट कर सकता है, ठीक है ना। तो ऑक्सीडाइजिंग और एजेंट के तौर पर भी ये यूज़ किया जाता है इंडस्ट्रीज़ में। और डिसइनफेक्टिंग ड्रिंकिंग वाटर, वाटर को जर्म्स फ्री बनाने के लिए भी ब्लीचिंग पाउडर को यूज़ किया जाता है। तो ये यूजेस हो गए, ठीक है ना। उसके बाद आता है sodium baking soda. Baking soda जो है इसका कॉमन नेम है और सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट इसका केमिकल नेम है, ठीक है। तो बेकिंग सोडा तो भाई आप लोगों को पता ही है, कोई भी चीज़ क्रिस्पी बनानी होती है, फ्लफ़ी बनानी होती है, तो उसमें हम यूज़ करते हैं बेकिंग सोडा को, ठीक है। बेकिंग सोडा आपके केक्स में यूज़ होता है, पकौड़े बनाने में, क्रिस्पी पकौड़ास बनाने में यूज़ होता है, इन सारी जगह पर आप बेकिंग सोडा का यूज़ करते हैं, ठीक है। कई बार कुकिंग को फास्ट करने के लिए भी बेकिंग सोडा का यूज़ किया जाता है, ठीक। और बेकिंग सोडा कॉमन नेम है, chemical name sodium hydroxide, sorry sorry sodium hydrogen carbonate, जिसको आप सोडियम बाइकार्बोनेट भी बोल सकते हैं, और साथ में N A H C O three इसका फॉर्मूला हो गया, ठीक है ना। तो फॉर्मूला, कॉमन नेम और केमिकल नेम तीनों याद होने चाहिए। अब ये जो सो, बेकिंग सोडा है उसको प्रिपेयर किया जाता है किससे? सोडियम क्लोराइड से, ठीक है। Sodium chloride as a raw material use किया जाता है इसको बनाने के लिए। रिएक्शन देख लेते हैं, होता क्या है, एन ए सी एल को आप रिएक्ट करवाते हैं वाटर के साथ, कार्बन डाइऑक्साइड और साथ में अमोनिया, एन एच थ्री क्या होता है, अमोनिया। तो ये चार चीज़ें रिएक्ट करती हैं तब जाकर हमारे पास हमारा बेकिंग सोडा आता है। अब जब ये रिएक्ट करते हैं तो हमारे पास क्या बनता है, N H four C L ammonium chloride और N A H C O three sodium hydrogen carbonate, ठीक है।
तो सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट हमारा क्या हो गया, बेकिंग सोडा हमें मिल गया। अब बेकिंग सोडा हम किसी भी चीज़ में डालते हैं तो क्या होता है, बेकिंग सोडा किसी भी चीज़ में डालते हैं तो वो चीज़ फूल जाती है, फ्लफ़ी हो जाती है। ऐसा क्यों होता है? देखो, जब हम बेकिंग सोडा को या सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट को हीट करते हैं तो हीट करने के बाद हमारा फॉर्म होता है N A two C O three plus water plus carbon dioxide. ठीक है, क्या प्रोडक्ट्स बने? N A two C O three sodium carbonate plus water plus carbon dioxide. तो ये जो कार्बन डाइऑक्साइड होती है, इसी की वजह से हमारा जो फूड है, जो भी मटेरियल है, वो फ्लफ़ी हो जाता है, फूला फूला सा हो जाता है। ठीक है ना, ये कार्बन डाइऑक्साइड की वजह से होता है। कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज होती है और उसको फ्लफ़ी बना देती है। ठीक है, तो ये होता है जब हम बेकिंग सोडा को डालते हैं अपने फूड के अंदर। अब बेकिंग सोडा के यूजेस पढ़ लेते हैं कि कहाँ कहाँ हमारा baking soda soda sodium hydrogen carbonate use किया जाता है। आपने बेकिंग सोडा के अलावा एक नाम और सुना होगा, बेकिंग पाउडर, है ना। तो बेकिंग पाउडर जो है वो भी बेकिंग सोडा से ही बनता है। कैसे बनता है वो मैं आपको बता देती हूँ। बेकिंग पाउडर जो है उसके साथ हम मिक्स करते हैं कोई भी एडिबल एसिड। ठीक है, कोई भी एडिबल एसिड जैसे लैक्टिक एसिड हो गया, सिट्रिक एसिड हो गया, इनमें से कोई भी एसिड आप यूज़ कर सकते हैं। ठीक है, क्योंकि ये एडिबल एसिड होते हैं, खाने वाले, इनका इफेक्ट जो होता है वो हमारी बॉडी पर नहीं होता इतना। ठीक है, क्योंकि ये माइल्ड एसिड होते हैं, हल्के, कम इफेक्ट डालने वाले। तो आपने क्या किया, सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट के साथ कोई भी एसिड लिया, एडिबल एसिड, उसमें से H प्लस आयन आएगा। एसिड का काम होता है H प्लस आयन रिलीज करना, तो वो H प्लस आयन आएगा और आपके पास प्रोडक्ट आ जाएंगे कार्बन डाइऑक्साइड, वाटर और सोडियम सॉल्ट ऑफ एसिड। और ये जो सोडियम सॉल्ट ऑफ एसिड है यही आपका क्या है, सो बेकिंग पाउडर। ठीक है, यही आपका बेकिंग पाउडर है। ठीक है ना। तो आपको क्या करना होता है, बेकिंग सोडा के अंदर कोई भी एडिबल एसिड मिलाना होता है और उससे आपका baking powder plus carbon dioxide plus water बन जाता है। ठीक, और क्या क्या यूज़ होते हैं, एंटासिड, सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट को एज अ एंटासिड यूज़ किया जाता है। एंटासिड जब नाम आता है ना तो बच्चे सोचते हैं एंट से रिलेटेड कुछ होगा, चींटी से रिलेटेड, पर ऐसा कुछ नहीं है। एंटासिड कोई चींटी से रिलेटेड या एंट से रिलेटेड नहीं है। एंटासिड का मतलब होता है एसिड का उल्टा इफेक्ट करने वाला। एंटासिड मतलब एसिड का उल्टा इफेक्ट करने वाला। तो ये क्या करता है, सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट एसिड के इफेक्ट को न्यूट्रलाइज कर देता है। क्या कर देता है? न्यूट्रलाइज। तो जब एसिडिटी होती है स्टमक में, एसिड का एक्सेस अमाउंट इकट्ठा हो जाता है, तो हम बेकिंग सोडा को यूज़ करते हैं ताकि उसके इफेक्ट को न्यूट्रलाइज कर सके। उसके अलावा बेकिंग सोडा का यूज़ किया जाता है सोडा एसिड फायर एक्सटिंग्विशर। देखो फायर एक्सटिंग्विशर अलग-अलग तरीके के आते हैं, जिनमें से एक सोडा एसिड फायर एक्सटिंग्विशर भी होता है, उसके अंदर बेकिंग सोडा का यूज़ किया जाता है। ठीक है, तो बेकिंग सोडा यहाँ तक आपको क्लियर हो गया होगा। ठीक है, नेक्स्ट सॉल्ट की तरफ बढ़ते हैं। अब आता है वॉशिंग सोडा। अभी हमने पढ़ा बेकिंग सोडा, अब आता है वॉशिंग सोडा। वॉशिंग सोडा जो है वो कैसे बनता है? जब सोडियम कार्बोनेट को, जब हम बेकिंग सोडा को, आपको याद होगा अभी हमने पीछे पढ़ा था, जब बेकिंग सोडा को हीट करते हैं तो सोडियम कार्बोनेट बना था, है ना। तो आपको क्या करना है, बस सो, बेकिंग सोडा को हीट करना है और आपको सोडियम कार्बोनेट मिल जाएगा। बस फ़र्क इतना है यहाँ पर वाटर के साथ भी आप इसको अटैच करने वाले हैं। तो आपको क्या करना है, सिंपली सोडियम कार्बोनेट लेना है, उसको रिएक्ट करना है वाटर के साथ और सोडियम कार्बोनेट के साथ टेन वाटर अटैच हो जाएंगे। इसको वाटर ऑफ क्रिस्टलाइजेशन बोलते हैं। ठीक है, वाटर ऑफ क्रिस्टलाइजेशन क्या होता है ना, वाटर ऑफ क्रिस्टलाइजेशन होता है जब इस तरीके से वाटर के मॉलिक्यूल्स अटैच हो जाते हैं किसी भी मॉलिक्यूल के साथ, तो वो वाटर ऑफ क्रिस्टलाइजेशन कहलाता है। तो अगर आपसे मैं पूछूं कि यहाँ पर <clears throat> इस कंपाउंड के अंदर वाटर ऑफ क्रिस्टलाइजेशन कितना है, तो आप देखेंगे कि वाटर के आगे कितना नंबर लिखा है, यहाँ पे टेन लिखा है, टेन लिखा है तो आप बोलेंगे कि मैम इसका वाटर ऑफ क्रिस्टलाइजेशन टेन है। ठीक है ना। तो आपको क्या करना है, सिंपली सोडियम कार्बोनेट को रिएक्ट करवाना है टेन वाटर मॉलिक्यूल्स के साथ, तो यहाँ पर वाटर ऑफ क्रिस्टलाइजेशन हो जाएगी और N A two C O three बन जाएगा। ठीक, तो ये वॉशिंग सोडा है। वॉशिंग सोडा का यूज़ देख लेते हैं। वॉशिंग सोडा का यूज़ होता है पहले तो ये ग्लास बनाने में, सोप बनाने में, पेपर इंडस्ट्रीज़ में, इन सभी जगह यूज़ होता है। सोडियम के डिफरेंट कंपाउंड्स बनाने में भी उसको यूज़ किया जाता है, जैसे कि यहाँ पर एग्जांपल दिया हुआ है बोरेक्स का। इसके अलावा घर में इसको एज अ क्लीनिंग एजेंट भी यूज़ किया जाता है, क्लीनिंग के लिए यूज़ किया जाता है। दूसरा, वाटर की परमानेंट हार्डनेस को रिमूव करने के लिए भी वॉशिंग सोडा का यूज़ किया जाता है। ठीक है, तो वॉशिंग सोडा का यूज़ होता है परमानेंट हार्डनेस रिमूव करने के लिए। ये सोप की वजह से, सोप और वाला जो टॉपिक हम पढ़ेंगे उसके अंदर मैं आपको अच्छे से एक्सप्लेन करूंगी कि ये परमानेंट हार्डनेस, हार्डनेस क्या होती है। ठीक है, अब यहाँ पर आपकी ये वाटर ऑफ क्रिस्टलाइजेशन लिखा हुआ है डेफिनेशन कि वाटर ऑफ क्रिस्टलाइजेशन क्या होता है, एक fix number of water molecule present होता है जो कि वन यूनिट ऑफ सॉल्ट के अंदर अटैच होता है। तो one formula unit of salt के अंदर जितने वाटर मॉलिक्यूल अटैच होंगे वो वाटर ऑफ क्रिस्टलाइजेशन कहलाएगा। जैसे यहाँ पर मैंने एक वॉशिंग सोडा का एग्जाम्पल लिया हुआ है और दूसरा हमारा C U S O four five H two. अच्छा, इनको पढ़ेंगे कैसे? इसको पढ़ेंगे, ये तो कॉपर सल्फेट हो गया और ये फाइव क्या है, फाइव को बोलते हैं पेंटा, तो copper sulphate pentahydrate, copper sulphate pentahydrate. ये इसका नाम क्या होगा, sodium carbonate decahydrate, sodium carbonate decahydrate. ठीक, इस तरीके से पढ़ते हैं, जो भी नंबर होता है उसका नाम बोल के हाइड्रेट पीछे लगा देते हैं। ठीक, तो इस तरीके से इनको रीड किया जाता है। अब बात करते हैं हम पीओपी की, पीओपी प्लास्टर ऑफ पेरिस। ठीक, पीओपी क्या होता है? पीओपी बनाया जाता है जिप्सम से। किस चीज़ से बनाया जाता है? जिप्सम। जिप्सम क्या होता है? जिप्सम एक मॉलिक्यूल होता है जिसका फॉर्मूला होता है C A S O four dot, ऐसे डॉट लगाना ज़रूरी है, टू एच टू ओ। ठीक है, जिप्सम का फॉर्मूला क्या होता है? C A S O four dot two H two O. Calcium sulphate deca sorry dihydrate. ठीक है, टू है ना तो डाईहाइड्रेट। तो ये जिप्सम का फॉर्मूला हो गया। अब करना क्या होता है, सिंपली जिप्सम को आपको हीट करना होता है थ्री सेवेंटी थ्री केल्विन पर। ठीक है, अब आप हीट करोगे तो हीट करने से वाटर के मॉलिक्यूल्स इवेपोरेट होते हैं, तो वाटर के मॉलिक्यूल्स इवेपोरेट हो जाते हैं और हमारे पास क्या बच जाता है, कैल्शियम सल्फेट हेमीहाइड्रेट, और इसी को पीओपी प्लास्टर ऑफ पेरिस बोलते हैं। ठीक है, हमारे पास क्या बच जाता है, हमारे पास बच जाता, बच जाता है calcium hydrate hemi calcium sulphate hemihydrate. ठीक है, यहाँ पर टू वाटर है ये। ठीक, ये पीओपी का फॉर्मूला होता है। आगे रिएक्शन देखते हैं। पीओपी तो आपको पता ही होगा, पीओपी जो हमारे घरों, घर पे दीवारों पर की जाती है पीओपी उसको भी बोलते हैं। जो फ्रैक्चर हो जाती है किसी की बोन में तो डॉक्टर प्लास्टर लगाते हैं ना, तो वो पीओपी ही होती है, वो बाहर का जो कवर होता है। ठीक है, तो आपने क्या किया, देखो आप जिप्सम से पीओपी ऑब्टेन कर सकते हो और पीओपी से जिप्सम ऑब्टेन कर सकते हो। कैसे? जब आपने जिप्सम को हीट किया तो उसमें से वाटर निकल गया तो आपके पास पीओपी बच गई। ऐसे ही जब आप पीओपी में वाटर ऐड करोगे तो आपको जिप्सम मिल जाएगा, ठीक है ना। तो दोनों रिवर्सिबल रिएक्शन होती है। जिप्सम से आप पीओपी ऑब्टेन कर सकते हो और पीओपी से जिप्सम ऑब्टेन कर सकते हो। और ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपसे पूछा जाता है, कुछ भी पूछ लेंगे, जिप्सम से आप पीओपी कैसे ऑब्टेन करोगे या पीओपी से आप जिप्सम कैसे ऑब्टेन करोगे, ये दोनों ही क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, दोनों में से कोई एक पूछा जाएगा, ठीक है ना। अब आप ये सोच रहे होगे कि मैम ये हाफ वाटर कैसे अटैच होता है, मतलब आधा क्या वाटर का मॉलिक्यूल ऐसे आधा कट जाता है और आधा जाके उसके साथ अटैच हो जाता है, ऐसा कुछ होता है क्या? ऐसा कुछ नहीं होता बच्चों। ऐसा नहीं है कि वाटर मॉलिक्यूल कट जाता है और कटने के बाद वो आधा जाकर किसी और के साथ अटैच हो जाता है और आधा जाकर किसी और के साथ अटैच हो जाता है, ऐसा नहीं है। होता क्या है, एक सी ए एस ओ फोर से ना, ठीक है, एक वाटर से, एक वाटर से दो सी एस ओ फोर जुड़े होते हैं, एक यहाँ जुड़ा होगा, एक यहाँ जुड़ा होगा, ठीक है। अब एक वाटर मॉलिक्यूल से दो सी एस ओ फोर मिले हैं तो हम ऐसा लिख देते हैं हाफ। हाफ क्या मतलब, ये आधा वाटर इसके साथ जुड़ा हुआ है, आधा वाटर इसके साथ जुड़ा हुआ है। हाफ का मतलब क्या है कि एक वाटर मॉलिक्यूल जो है वो दो सी एस ओ फोर से जुड़ा हुआ है, तो इस वजह से हम हाफ लिख देते हैं, ठीक है ना, क्योंकि एक वाटर मॉलिक्यूल के साथ दो सी एस ओ फोर जुड़े होते हैं, इसलिए आधा इसका आधा इसका, कोई लड़ाई नहीं, कोई झगड़ा नहीं, आधा आधा रखो, ठीक है। तो यहाँ पे लिखा हुआ है कि two formula unit of C S O four share one molecule of water. दो सी एस ओ फोर एक ही वाटर मॉलिक्यूल को शेयर करते हैं, इसी वजह से यहाँ पर ये हाफ आता है। प्लास्टर ऑफ पेरिस और कहाँ कहाँ यूज़ होता है? टॉय मटेरियल, डेकोरेशन का जो मटेरियल होता है, और सरफेस को स्मूथ बनाने में, वॉल्स पर जो पीओपी करते हैं वो सरफेस को स्मूथ बनाने के लिए करते हैं ना, तो इन सभी जगह पर यूज़ किया जाता है, ठीक है। तो आज की क्लास में इतना ही। आज हमने बहुत ही अच्छी अच्छी चीज़ें सीखी हैं और बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक आज हमने कवर किए हैं। आप वीडियो को देखने के बाद मैंने आपको एक क्वेश्चन दिया था, उसको ज़रूर कीजिएगा, बिल्कुल स्टार्टिंग में दिया था क्वेश्चन, आपको याद होगा। आपको क्या करना है, सॉल्ट्स के ना, सॉल्ट्स की रिएक्शन लिखनी है, एसिडिक सॉल्ट, बेसिक सॉल्ट और न्यूट्रल सॉल्ट की, ठीक है, इनकी रिएक्शंस आपको लिखनी है। और आप ज़रूर बताइएगा कि आपने रिएक्शंस लिखी कि नहीं लिखी, और अगर आपने लिखी तो आप उनको अच्छे से इजीली प्रोडक्ट बना पाए, और मेरे मेथड को यूज़ करके आपने प्रोडक्ट बनाए तो ज़्यादा इजी लगा कि नहीं लगा। ये सारी चीज़ें आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो आप वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिएगा, क्योंकि शेयरिंग इज़ केयरिंग, ठीक है। आप जितने लोगों को अब ये वीडियो दिखाएंगे उतने लोगों की हेल्प होगी। क्या पता उनके कुछ कॉन्सेप्ट्स क्लियर ना हो और वीडियो देखने के बाद उनके कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाए, तो आपको दुआएं मिलेगी, आपको अच्छे अच्छे मार्क्स मिलेंगे, ठीक है ना। तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, PraSham Study को, और वहाँ पर आप मुझे फॉलो करते रह सकते हैं और अपने कॉन्सेप्ट्स को बिल्ड करते रहिए, ठीक है ना। और आप चाहें अगर आपको ये नोट्स चाहिए तो आप हमारे Telegram चैनल को या फिर हमारे Facebook पे जो पेज है उसे ज्वाइन कर लीजिएगा। वहाँ पर आपको हर वीडियो का लिंक, हर वीडियो के जो नोट्स हैं, हर क्लास के नोट्स भी मिल सक मिल जाएंगे, तो आप उसको ज्वाइन कर लीजिएगा, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। तब तक के लिए bye bye, thank you so much.